हे हेलो एवरीवन, मैं हूं मानिक नाइक और मैं आपको स्वागत करता हूं Google Ads tutorial in Hindi class पे। और यहाँ पर आपको Google AdWords step by step आपको सीखने को मिलेंगे। आज का जो मेन टॉपिक है कैसे आप साइट लिंक एक्सटेंशन क्रिएट कर सकते हो। इसके साथ साथ पिछले वाला वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया कि साइट लिंक एक्सटेंशन कैसे क्रिएट करते हैं। आज, आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको ऐसा ही तरीके से ऐड दिखाना होगा। तो मैं आपको सामने में एक प्रेजेंटेशन लेकर आया हूँ, लिखा हूँ कि बाय ऑनलाइन टीवी, और ये लिखने के बाद आप सामने में एक ऐड देख सकते हो, ये अमेजन के है, राइट। और यहाँ पर आप देख सकते हो 41 टू 49 टीवी इंच है और explores our range of TV set, shop online now, right. तो ये जो ऑप्शन आप सिलेक्शन जो देख रहे हैं ये कैसे आप लिख सकते हो, और इसी को कहते हैं साइट लिंक एक्सटेंशन। जैसे यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा साइट लिंक एक्सटेंशन, यहाँ पर भी आपको साइट लिंक एक्सटेंशन मिल जाएंगे और वो हम लोग एक साथ मिलकर सीखेंगे गूगल एड्स क्रिएट करने के तरीका, राइट। तो यहाँ पर आप साइट लिंक एक्सटेंशन पे क्लिक कीजिए। पिछले वाला वीडियो के अंदर हमने ये देखा कि कैसे आप साइट लिंक एक्सटेंशन क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद आप चाहे तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो, नहीं तो मैं फिर से दोबारा यहाँ पर new site link ad extension आपको क्रिएट करना सिखाऊंगा। तो चलिए मैं यहाँ पर सेम टू सेम एक टाइटल में यहाँ पर कॉपी करता हूँ। यही कॉपी करके मैं यहाँ पर साइट लिंक एक्सटेंशन में देना चाहता हूँ और यहाँ पर जो यूआरएल है मैं यहाँ पर amazon dot com देना चाहता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपको जो, अ, फाइनल यूआरएल है आप वो दा-, डाल दीजिए, जो एक्चुअली आपको जो प्रोडक्ट है वही प्रोडक्ट्स के सा-, अ, फाइनल यूआरएल आप डाल दीजिए। इसके बाद आती है add description text, right. So friend यहाँ पर आपको 35, 35 करके आपको लिखने को मिलेंगे। आप चाहे तो इसके कम भी लिख सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं लिख सकते हैं, राइट। तो आपको जितना सारे कैरेक्टर आपको लिखना है 35 के अंदर आपको लिखना होगा और ये आपको रिकमेंडेड करता है, मतलब ये आपको सजेशन करता है। आप चाहे तो यहाँ पर लिख सकते हो, अगर ना चाहे तो आपको नहीं लिखना है तो कोई बात नहीं। पर क्या है, ये ऐसे ही तरीके से ऐड चलाने से आपको ज्यादा से ज्यादा कॉल टू एक्शन ऐड बन जाते हैं और लोग बहुत ज्यादा इंप्रेस होता है और एक यूजर मानता है कि हाँ आप एक अच्छा से अच्छा एड कैंपेन चलाते हो, राइट। तो मैं यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर दे देता हूँ साइट लिंक एक्सटेंशन, राइट। और ये कैसे देखने में होगा शायद आप थोड़ा सा देख लीजिए फ्रेंड। तो अगर ये साइट लिंक आप एक्सटेंशन करेंगे तो आपको ऐसा ही देखने को मिलेंगे, राइट। अगर आप डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे तो डेस्कटॉप क्लिक करने के बाद 49 इंच ही ये ऐसा ही हो जाएगा। और अब जब एड कैंपेन चलाएंगे तो इसके साथ साथ आपको ये सारे चीज आपको देखने को मिल जाएंगे। तो चले फ्रेंड और एक अब यहाँ पर डाल देंगे तो आपको शायद पता चलेगा कि site link extension text 2, okay. तो यहाँ पर मैं और एक टेक्स्ट लेना चाहता हूँ, यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ये वाला ठीक है। ये लेने के बाद मैंने यहाँ पर कॉपी पेस्ट लगाऊंगा। कॉपी पेस्ट लगाने के बाद आपको कोई भी फाइनल यूआरएल है तो आप चाहे तो आपको जो फाइनल यूआरएल वेबसाइट है वो यहाँ पर डाल दीजिए और आपका जो एड डिस्क्रिप्शन है ये भी यहाँ पर आप डाल दीजिए कॉपी करके। मैं देखिए कोई भी एड कॉपी करना गलत है, बिकॉज आप आपका खुद का जो एड कैंपेन है वो आप प्लीज़ खुद लिखिए। मैं आपको एग्जांपल के और आपका टाइम सेव करने के लिए मैं यहाँ पर आपको दे रहा हूँ, राइट फ्रेंड। तो यहाँ पर आप फिर से प्रीव्यू कर सकते हैं। प्रीव्यू करने के बाद आप देख सकते हैं कि 49 इंची टीवी जो यहाँ पर आपको गूगल पे देख रहे हैं 49 इंची और सनी वाली भी, राइट। तो ये आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही तरीके से अगर आप प्रीव्यू करेंगे और ये डेस्कटॉप में जाइए तो आप देख सकते हैं कि कैसे तरीके से ऐड बन सकते हैं। सो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि site link extension same to same आप ऐड देख सकते हैं कि प्रीव्यू के आपको ब्लूटूथ वायरलेस हेडफोन इसके बाद 49 टीवी इंची जो एग्जांपल के द्वारा आप यहाँ पर मिल रहा है, यहाँ पर भी आपको सेम टू सेम मिल रहा है। तो आपने शायद सीख गया है कि कैसे साइट लिंक एक्सटेंशन लिखते हैं और उसके साथ साथ उसका जो डिस्क्रिप्शन है वो कैसे लिखते हैं। Google ads training in Hindi class में मैं आपको step by step professionally digital marketing की तरह ppc एड कैंपेन सिखाऊंगा और वो भी प्रोफेशनल की तरह। फ्रेंड अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज लाइक और कमेंट कर दीजिए। इसके बाद और भी वीडियो आपको गूगल एड्स की तरफ आपको मिलता रहेगा। So thank you so much friend, अपने इंपॉर्टेंट टाइम दिया। मिलते हैं Google ads new training video के साथ, तब तक अब हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।